हलो फ्रेंस आप सभी का स्वागत एक नए वीडियो में आज की वीडियो में बात करने वोलाँ किस तरीके से आपका भी इस टाइप का प्रॉब्लम आ रहे तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं जैसे कि आप लॉग इन करने की कोर्सेश करते हैं अपने कंपूर्टर देख सकते हैं यह प्रॉब्लम है तो इसको फिक्स करने के लिए ठीरी लाइन पर क्लिक करना होगा उसके बाद आपको यहां पर यह वाला ओप्सन दिखेगा यह सेटिंग इस पर क्लिक करना होगा उसके बाद यहां पर यहां पर यह प्राइवेसी दिखेगा और यहां पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का इंट्रोफीज दिखेगा उसके बाद यहाँ पर आपको दिखेगा यह data clear का यहां पर cookies and side देख सकते हैं इसके सामने और इस पर आपको click करना है और all clear कर देना है यहां से और इन सब को tick करके clear कर देना है और यह बहुत ही आसान है आसानी से आप कर पाएंगे और login होने में अगर problem होता है तो इसको easily fix कर सकते हैं friends तो यहां पर इसे भी clear कर देंगे उसके बाद आपका देख सकते हैं यहां से एक बर और इस पर clear करके आपको ध्यान रखना है कि यह data clear करने से क्या होता है कि जब भी आप बार बार try करते हैं तो detect कर लेते इस चीज़ को तो इसलिए यहां पर इस problem को fix करने के लिए यह करना प जाएगा तो चलिए अगर इस टाइब का जैसे कि मैंने आपको बताया था उस टाइब का problem आता है तो आप login कर पाएंगे easily जैसे कि मैंने आपको बताया था तो यहां पर आपको अपना email id डाल के मैं अपना login करके दिखा देता हूँ टमप्रेटली मैंने ऐसा ही मैंने बना रखा email id तो चलिए मैं इसको create करता हूँ I mean इसको login करता हूँ और इसको login करने की courses करता हूँ मैं यहां से फटाफट से जो email id मैं डाल देता हूँ और फ्रेंस लाइक करके हमें support कर सकते फ्रेंस मैं definitely आप लोगा reply करूँगा और इसको मैं यहां से email id सही सही डाल देता हूँ यह basically मैं यह email id क्रेट किया हूँ मतलब ऐसा ही shop करने के लिए कोई problem आता है तो उसको create करने के लिए मतलब solve करने के लिए उसके बाद आपको इस तरीकी का interface दिखेगा आपको login कर देना है और आपका जो भी password है वो डाल देना है तो चलिए मैं यहां पे अपना password डाल देता हूँ और यहां से login कर देता हूँ और यहां से don't save password यहां पे दो दो नंबर मैंने ओव नंबर एड करना सिखाया था तो उसमें आप लोग को यह सब देखना चाते हैं तो देख लीजेगा उसमें मैंने बताया था कि किस तरीके से two step verification और dual verification लगा सकते हैं तो यह सब मैंने सिखाया उसमें तो अगर देखना चाते हूं तो देख लीजेगा आपको वीडियो का link description में मिल जाएगा और यहां पर OTP आया तो मैं OTP को डाल देता हूं और उसके बाद क्या है कि आपका login हो जाएगा easily और पहले नहीं हो रहा था लेकिन अब हो जाएगा तो फ्रेंस आप देख सकते हैं यह हमारा successfully login हो चुका है तो इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं और मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर चेक करके और यह हमारा login हो चुका है तो फ्रेंस आइप की वीडियो पसंद आया पसंदे तो लाइक शेयर औ करना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्श वीडियो में ऐसे की इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ आपको कोई भी सवाल हो आप इंस्ट्राग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जागा आप वहां से फोलो कर सकते हैं और कोई भी कोश्चिन हो जवाल हो आप मुझे पूछ सकत है हलो फ्रेंज फिर से स्वागत एक ने वीडियो में हलो फ्रेंज